पगत सिंग्धा लिख्या है छोटा जब पैंफलिट है मैं नास्तिक क्यों हैं नमी समस्या होर खड़ी हो गई है कि सर्व शक्तिमान सर्व व्यापक ते सर्व हितकारी रबदी होंद वेच मेरा अवश्वास मेरे अहंकार करकी है मैनो कदी चित जेटावी नहीं सी कि मैनो किसे विले यहुजी समस्या दा सामना करना पएगा अपने कुछ दोस्ता नाल गल बात करन तो पता लगा कि मेरे कुछ दोस्ता जो दोस्ति देदाव गल्त ना होए ने मेरे नाल थोड़े जे मेल जोल मगरों पाईरंतीर सिंग्वाल इशार है ये सिट्टा कडले है कि मेरा रबदी होंद तो मुनकर होना मेरी हिमाकत है तेवी कि मेरा हंकारी मेरी अविश्वासना कारण है फेर वी इस मस्याता गंबीरी है एना इंसानी वतीरियां तो उपर होनदा तो मैं दावा नहीं करदा मैं वी आखरे इंसाना ये तो वद कुझ नहीं ते ना ही कोई एस तो वद होनदा दावा कर सकदा मेरे विच वी एक कमजोरी है हंकार मेरे सुभादा वी एक अंग है मैं अपने सातियां विच तानाशा करके जानेयां जान्दा सां। इत्थो तक के मेरा दोस्त भी के दत कदी-कदी मैनू तानाशा करना उन्दा सी। कई मौक्यां उत्ते मैनू हैंकडवाजवी के आ गया। कुछ दोस्त पूरी गंबेरता नाल दोश लौंदे रही कि मैं दूज्यां ते अपनी राय मढदा हां ते अपनी गल मनवालन दा हां। मैं इनकार नहीं करदा के गल किसे हद तक सही है। इसनू आहम वादवी क्या जा सकद है। जित्तो तक समाजदियां रूड़ी वाधी रवायतां दे विरोध्दा स्वाल है। मैं हंकारी हां। पर इस जाती गल नहीं। ये अपने विच्चारां ते मान वाले गल है। इनू अहंकार नी क्या जा सकदा। अभिमान जा कहलो अहंकार किसे मनुखविच लोड़ों वाध अपने आवधा प्रग्टावा हुंद है। कि मैं बेलोडे मान करके नास्तक बढ़े हां। जाए इस विश्य ते डूंगा मुतालिया करन मगरून ते गंबीर सोच जिस बारे मैं थे चर्चा करना चौन्दा। सब तो पहले इन बेडा कर लेए कि अभिमान ते अहंकार दू अलगला गला हुंदिया। मैंनू इस गाल दी होन तक समय ने आई कि बेलोडा मान जब फोक का भिमान मनुख लई आस्तकता दे राद अरोडा के में बन सकते हां। मैं किसे सचे मुची दे महान व्यक्ती दी महान ता तो मुन कर हो सकता हां। विशर्ते कि मैंनू एमेरा जान दे शोरत हाथ लग गई ह हुए जा महान होन ले सची मुची लोडीन दे गुणी मेरे च ना हूँ। ए गल समझ पैंदी है पर एके में हो सकता है कि कोई आस्तक अपने अहंकार करके नास्तक हो जाए। सिर्फ दोगला हो सकती हां। जानता मनुख खोदनूख खोदा दा रकीब समझना शुरू कर दे जा फिर खोदी खुदा बढ़ बैठे। दोहा हालतां विच उस सही नास्तक नहीं हो सकता। पहली सूरत वे चो रकीब दी हालत तो मुनकर नहीं होंदा। ते दूसरी हालत विच उस सुचेत सत्ता दी होंदनू मन दा है जो पर्दे पिछियों सारी प्रकिर्ती नों चला रही है। एदी साडेली कोई एहमियत नहीं है कि वो खुदनू खुदा समध है जा खुदानू खुद तो अलग कोई पर्मसता मन दा है। असल नुकता ये है कि दूहा हालतां विच उदा रभ विच विश्वास काइम रहन दा है। वो किसे वी तरह नास्तक नहीं इहो मैं आखणां चोना। मैं उपर लियां दुहां किसमा विच नहीं आओ दा। मैं ता किसे वी सर्व शक्ति मान जा सर्व वो प्री सत्ता दी हूंद तो मुलोईन कारी है। इंज क्यों है। मैं इदी बारी अग्गी चलकी वी चार चर्चा करांगा। इथी मैं इग अलस्पष् करके नास्तिक ता दे से दांत दातार नहीं नहीं हुया। ना ता मैं खुदा दारकीबा ना कोई रभी अवतार ते ना ही आप पर मातमा हा। इक गलता पकी है कि अहंकार कारण मैं इस सोचनी नहीं अपनाई। इस इल्जाम दा जुआप देन लें मैं तथ ब्यान करदा। मेरे दोस्त कैंदे हन कि दिली, बंब, ते, लहोर, साजिश केसां दोरान मैंनू बड़ी बे लोडी शोरत मिली। उस कारण मेरे ज फोकी शान आ गई। आओ अपा देखिये कि उना दे कथन कितो तक ठीक हन। पिच्छों जे वापरियां कटनावां कारण मैं नास्तिक नही जद मैं नाम मालूम नौजवान से। जद मेरे उपरोकत दोस्त राबदी होन तो सुचेत भी नहीं से। कटो काट कॉले दा कोई विद्यार्थी ये ना विमानी नहीं हो सकता क्यो नास्तक हो जाए। पामी कुछ परफेसर मेनू पसांद कर दे सन ते कुछ ना पसंद। प जोना दिना विच मैं पूरा नास्तक नहीं सी। मैं अपने बाबा जी ते असर हेट वड़ा होया सी। त्यो पक्के आरिया समाझी सा। कोई आरिया समाझी होड़ता सब कुछ हो सकता है। पर नास्तक नहीं। मैं अपनी प्राइमरी दी पढ़ाई मुका के लहौर दे डी स्कूल चे दाखल हो गया, ते दे बोडिंग हाउस विच पूरा इक साल रहा, उथे स्वेर ते तरिकाल संदे आदियां प्रार्थनावां तो छोट, मैं कंटेयां बदी गाहितरी मंतर दा जाप करदा सी, मैं उना दिनांच पकाशर दालू सी, फिर मैं अपनी पिताजी नल र शुरू कर देता, उना दा तार्मिक द्रिष्टी कोण उदार सी, उना दियां सिख्यावां सदकाई मैं अपनी जिन्दगी अजादी दे अदर्श नूर पी, पर उनास्तक नहीं सान, उना दा रभिक पका अकीदा सी, मैंनू हर रोज प्रार्थना करन लई केंदे हुंदे स सो मेरी परवरिश इस टांगनाल होई, ना मिल वर्तन दे दिना विच मैं नैशनल कॉलेज दाखल हो गया, उत्ते मैं सारियां तार्मिक समस्यावां बारे इतो ताके रभ बारे भी खुले तोरते सोचना, ते इना बारे विचार चर्चा करनी शुरू कर देती, पर मेरा जा सिधान्त, जा किसे होरतरम चे विश्वास ना कर सकया, पर रभ दी होन देची मेरा पका विश्वास सी, फिर मैं इनकलाबी पार्टी चे शामल हो गया, मैं जिस पहले आगून मिलिया, उर रभ दी होन तो इनकारी होन दा होसला तक ने कर सकता सी, पावियों एदे बारे पूरी तस तरां सुचेत नहीं सी, मैं उदे कुलो रभ पारे पुछणा, ताउने आख्छडणा, जा तेरा दिल करे, रभ नू ते आलिया कर, नास्तिकता दे सिधा आंतुनू मननले जो होसला चाईद है, यो होसले तो बिना नास्तिकता है, मैं जिस आगूनू मिलिया, उ तो नो दा नान दासना, मान योग, कामरेड, सचिंदर, नात, सान्याल, जो हुन कराची साजिश केस दे सबंद विच उमर कैद पुखत रहे हैं, उना दे एकको एकते परसिद किताब, बंदी जीवन विच, पहले सफे तो ही रभ दी, शान दी, जोर दार महमा गाई गई है इस खोबसूरत किताब दे दूजे पाग दे आखरी सफे विच, उना दे विद्दान्त वादकारन रभ दी अध्यात्मक महमा उना दे विचारां दा सार है, इस तगासे दी कहाणी मुताबक जो इनकलाबी परचा अठाई जन्वरी उन्नीसो पच्ची नू हिंदोस्तान प नानू मत पे दांदे बाव जूद उना विचारानाल सैम्ती प्रक्टाणी पेंदिये। सामपरशाद बिस्मिल पक्के आरिया सुमाजी सन। सुमाजवात दे सामवात दे खेतर चपने डूंगे अध्यन दे बावजूद राजन लाहिडी कोडों उपनिष्टा दे मंतरू चारंते गीता दा पाठ करंतू रया ना गया। उना सारे आंच मैं एक बंदा देख्या स जिने कदे भी प्रार्थना नहीं किती सी तियो क्या करदा सी तार्मिक फलसफा मनुखी कमजोरी या सीमत ग्यानदा सिट है ए बंदा भी उमर के अध्य पुगत रिया है पर इन्वी कदे आखन दी हिमत नहीं पई के रब नहीं है उस अर्से तक मैं सिर्फ रोमेंटिक लेंदा विला आया कुछ चेर पार्टी दी अटल विरोत्ता कारण एदी होंदी खत्रेट सी जोशनाल पर एक कामरेड ही नहीं सोगों आगूवी मजाख डौन लगे कुछ चेर मैनुवी संसार्या के किसे दिन मैनुवी अपनी पार्टी दी निस्सफलता दा यकेन हो जाए ये मेरे इंकलाबी जीवन विचाया वड़ा मोर सी अध्यन करन देया सासां दियां तरंगा मेरे मांचुब्बर दियां रग्यां अध्यन कर तांके तु अपने विरोत्यान ये दलीलां द ज्वाब दे सकन दे योग हो जाए अपने सिदा अंत दी हिमायत वेच दलीला नाल अपने आपनों लैस करन ले अध्यन कर में अध्यन करना शुरू कर देता मेरे पहले अकीदे ते विश्वासां विच वड़ी तब्दीली आ गई साधे तो पहला दे इंकलाबियां विच सिर्फ तशद्द दे तोर तरीक्यांदा रोमांस इना पारू सी हुनो दी थां लोड वेले ताकत दी वर्तों जायज है पर एहिंसा सार्यां जन तक लेरां दी अटोट नीती है मैं तोर तरीक्यां बारे काफी आख चुकां सब तो एहम गाले सी के जिस अधर्श वास्तियसी जुजणे उधा सपष्ट संकलप साड़े सामनी होई क्योंकि एक्षन वजों कोई खास सरगर्मिया नहीं हो रही है सन इसली मैंनू संसार इंकलाब दे वकवक अधर्शान दे अध्यन वास्ते काफी मौका मिल गया मैं अराजिकतावादी आग्गू बाकूनिन नू लैनिन टार्टस्की ती आपने देशांच सफल इंकलाब लेओन वाले हूर व्यक्तियानू पड़िया मिखायल अलेज बाकूनिन अठारांसो चोदातों अठारांसो च्यत्तर रूसी इंकलाबी लेखक सी तिल्यों टार्टस्की अठारांसो उनासी तों उन्नी सो चाड़ी अक्तूबर इंकलाब दाईक आगूस इस सारे नास्तकसान बाकूनिन दे किताब गौड एंड स्टेट राबते रियासत पामे अदूरी जही है परे इस विशेदा दिल्चस्प अध्यान है इस तो मगरो मैंनो निरलंब स्वामी दे लिखी किताब कॉमन सेंस हाथ लगी इस किताब अध्यात्मक नास्तक वाज सी इस विशेच मेरी बहुत ज्यादा दिल्चस्पी होगी 1926 दे अखीर तक मेरा इविश्वास पका हो चुका सी के ब्रहमंड दे सिर्जन पालनहार दे सर्वशक्ती मान दी होंद दा से दांत बेबुने आदे मैं इस विशेच बारे अपने दोस्तानाल बैस करने शुरू कीती मैं एलानिया नास्तक हो चुका सी नास्तक होंदा कारण मैं हेठां ब्यान करना मैं उन्नीस सो स्ताइच में लहौर्च ग्रिफ्तार होया मेरी ग्रिफ्तारी मेरे लिए बड़ी हरानी वली काल सी मैंनू असलोई कोई सार नहीं सी के पुलिस मेरे पिछे लगी होई है जद मैं किसे बाग विचो दी लंग रिया सी था अचानक मैं देख्या के पुलिस ने म अगले दिनो मैंनू रेलवे पुलिस जेल च ले गए जिते मैं पूरा मिना कट्या पुलिस अफसरां दी किन्ने दिना दी गाल बात तों मगरों मैं अंदाजा लाया कि उन्हानू काकोरी पार्टी नाल मेरे सबंदां बारे ते इनकलाबी लैर नाल सबंदत मेरिया कुछ हो सरगर्मिया बारे जानकारी है उन्हाने मैनू दस्या के काकोरी मुकदमे दी समायत दोरान मैं लखनो विच सी ते उन्हान नाल काकोरी मुलाजमा उन्हानू फरार करां दी कोई व्योंत बनाई सी ते उन्हान दी मंजूरी मिलन मगरों असी कुछ बांबोई कठे केते सान त ये के अजमाईश वास्ते होना वेचो एक बंब 1926 दे दुसेरे दे मौके होते पेड़ चो सुटे आसे उनाने मेरे हेतो वास्ते मैनो ये भी दसिया कि जे मैं इनकलाबी पाटी दियां सरगर्मियां बारे कोई ब्यान देवां ता मैनो कैद नहीं होईगी सोगो मैनू रिहा कर देंगे ते नाम देंगे ते मैनू अदालत वेच वादा माफ वजो पेश नहीं करनेंगे मैं उना दिये तजवीज उते हास छड़ियां इस सरासार तो खासी साड़े विचाराम अले लोग कदे वी अपने मासूम लोकाओं ते बंब नहीं शूट दे इक दिन स्वेरे मिस्टर न्यू मैन मेरे कुल आया सी जो उनी दिनी CID दा सीनियर सुप्डेंट हुन्दा सी मेरे उते का कोरी मुकदमे दे सबंद वेच जंग छेडन दी साजिश्ते दुसेरा बंब साके दे वैशी कातलां दा मुकदमां च लोण ले मजबूर होंगे फेरो मैनू आखन लगा कि मैनू सजा दिवान ते फाहे लोण लेई उना कोल गवाही मौजूद है उनी दिनी मेरा विश्वास सी पामे मैं बिलकुल मसूम सी कि पुलिस जो दावी कर सक दिया हो कर भी सक दिया उसे दिन कुछ पुलिस अफसर्दों में वेडे रब्दा नाल लेंड लेई मैनू प्रेरन लग पै मैं नास्तिक सी मैं अपने अपनल फैसला करना चौदा सी कि की मैं अमन चैन ते खुशी दे दिना चे नास्तिक होंड दी फाड़ मार सकदा जा एहोजी ओखी कड़ी विच मैं अपने असूलाओं ते साबत कदम रह सकदा जाने, बड़ी सोच विचार मगरूं मैं फैसला केता कि मैं रब विच यकिन नहीं कर सकता, ते ना ही अरदास कर सकता, मैं कदे भी अरदास ना कीती, ए पर्ख दी कड़ी सी, ते मैं इस पर्ख विच विचों काम्याब रहा, मैं कदे एक पल भी, किसे भी कीमत अपनी जान पारे नहीं सोचिया सी, सो में पका नास्तक सी, ते ओदों तो लेके होन तक हाँ, उस अजमाइश्ट पूरा उत्तरना कुछ होखी गल नहीं सी, विश्वास मुश्कलानू काट कार दन्दे, इत्थ तक के उनानू खोश गवार बना दन्दे, बंदा राबज तर्वास ते आस रेदा बहुत जोरदार है, सास लब सकता है, ओदे तो बेना, मनुख नू अपने आपोते निर्बर होना पेंदा है, चक्खडचा जियां ते तुफाना विच साबत कदम रहना बच्चे दी खेडने, इहो जियां अजमाइश्टी कडियां विच किसे विच कोई होम में होर कोई ताकत भी हुंदी होनी है, होन बिलकुल एही हालत है, पहले ही चंग इतना पता है कि साड़े मुकदमे दा की फैसला होईगा, हफ्ते दे विच विच फैसला सुना दिता जाए, मैं अपनी जिंदगी या दर्श खातर कुर्बान कर देनी है, ये स्विचार तो बिन मेरा होर केड़ा तरवास है, किसे आस्तक हिंदुनों तां दुजे जनम जब बाश्या बढ़न दी आस हो सकती है, कोई मुसलमान जाए साहिता अपनिया मुश्कलां ते कुर्बानियां बदले स्वरग दिया इशो इश्रतां दी कलपना कर सकता है, पर मैं किस गल्दी आस र दावली विच अखिये, ता मेरी आत्मा दा बिल्कुल खात्मा हो जाएगा, एस पल मगरों कुछ भी नहीं होएगा, जे मैं इनाम दे दृष्टी कौन तो देखन दी हिम्मत करां, ता शानदार अंत तो वन जी जदो जैद परे मुक्तसर जिंदगी ही अपने आप्ट इना जाग होके अपनी जिंदगी अजादी दे लेखे लाई है, क्योंकि मेरी को एस तो बिना होर कोई चारा नहीं सी, जिस दिन मनुक्ता दी सेवा दे दुख चाग रही, मनुक्ता दे नजात दी पावनानाल प्रिरत, बहुत सारे मर्द और ताग्गे आ गए, जेड़े इस ब एस गलोनी बंगारंगे, क्यों एस जा अगले जनमच, जा मौत मगरूं बहस्त वेच बाशा बान जाणगे, जा उनानु कोई नाम मिल जाएगा, सगों मनुक्ता दी तोन तो गुलामी दा जूला लोन लेई, तिया जादी तिया मन काईमर करन लेई ही, वो इस बिखडे पर एकको एक शांदार मारगूते चलनगे, की अपने सच्चेया दर्शवेच उना दे माननू अहंकार क्या जा सकते, इहो जी क्रेणत ब्यानी करन दी कौन जुरत कर सकते, इहो जे बंदेनू मैं मूरख जांप खंडी आखांगा, चलो अपायनू माफ कर देने, क्योंकि उस पावना ते ऐसास नू जाननी सकता, उदा दिल मास दा बे जान लो थड़ा है, उदी द्रिष्टी कमजोर है, क्योंकि होर गर्जान या बुराइयां दा उना उते परदा प्या हुए है, स्वेव विश्वास नू अहंकार समझिया जा सकता है, इह अफसोस नाक ते तरस यो गल है, पर एदा कोई चारा नहीं, तुसी परचलत विश्वास दा विरोध करके देख लो, तुसी नेक लंक अवतार समझे जान दे किसे नायक, किसे महान पुर्ख दी नुकता चीनी करके देख लो, तो अड़ी दलील दा जवाब तो नू कमंडी जा अहंकारी आके दिता जाएगा, ये दा कारण मानसिक खुड़ो होता है, अलोचना ते सुतंतर सोचनी इनकलाब दे दो लाजमी गुण होंदे हैं, क्योंकि महात्मान जी महान हन, इसली कोई ओना दिय अलोचना ना करें, क्योंकि उपर उठ चुके हैं, इसले यो राजनीती, जा तरमार्थिकता जा सदा चार बारे कुछ भी कहन दे हमता सही होंदे, तुसे मन दे उपावें नहीं मन दे, तो आनों जरूर कहना पहेगा, हाँ ए गल ठेक है, ये मानसिकता सानू प्रगती वाल नहीं ले जान दे, सो गोई इस पश्च तोरते प्रती गम मी मानसिकता है, क्योंकि इस सड़ दे वडे वडेरिया ने किसे सर्व शक्ति मान पर मात्मा विच्व विश्वास बना लियां सी, इसलिए कोई भी बंदा जिड़ा उस विश्वास जा उस पर मात्मा दी होंदा, तो मुनकर होंदा होसला कर दा है, उनूं हर हालच का फरगतदार किया जाएगा, जिए उदिय दलीलान वगों कटेया ना जा सकता होई, तो सर्व शक्ति मान दी करूपी वियोदा जोरदार, उदी जोरदार द्रिड़ता नूं डेख ना सकेता, उनूं कमंडी गरदानिया जाएगा, तो द्रिड़ता नूं हंकार राख्या जाएगा, तो फिर इस फुजूल बैस्ट सम क्यों जाया किता जाएगा, ये स्वाल लोग का आगे पहली वार आ रहे है, तेस नूं इस तरीके नल पहली वार लेया जा रहे है, इसे लिए लम्मी बैस हो रही है, जित्थों तक पहले स्वाल दास बंद है, मेरी विचार है कि मैं सपष्ट कर देता है, कि मैं अहंकार कार नास तक नहीं बढ़े हैं ए फैसला मैं नहीं सोगो मेरी पाठका नहीं करने है कि मीरियां दलीला खुब वियां साबत होया हन जा नहीं मैंनों पता है कि हुनदियां हालतां विच जे मैं आस तक हुन दा मेरी जिंदगी हुन नालो असान होने सी ते मेरा बोज होन नलों कट होना से, ते मेरे रबदी होन तो इनकारी होन करके, हालात बहुत ही अंसुखावी हो गए हन, ते हालत एस्तों भी पैड़ी हो सकती है, थोड़ा जिन्नार हासुआ दे इस हालत नों शायरा ना बढा सकते है, पर मैंनू अपने अंत वास्ते किसे न नशे दी मददी लोड नहीं है, मैं यथार्थ हो अदिया, मैं तरक दी मददनाले इस रूजान वुते काबू पान दी कोशिश करदार हा, मैं उसकोशिश विच हमेश ही सफल नहीं होन दा, पर बंदे दा फर्ज दा कोशिश करी जाना होन दे, काम्याबी मोख्के दे हाला तुद्धे निर्बर हुंदी है। जिवे मैं पहले ही आग चुपका मेरा कोई इनकलाबी दोस्त किया करदा सी के फल्सुफा मनुखी कमजूरी दी प्यादावार है। जद साड़े वड़े वड़े रियां कोड़े से जगत माशेनू जानन दी काफी फुर्सत मिली ते जद उनानू जगत दे अतीत वर्तमान दे पविख दे ते होर बहुत सारे सुवालां दे सिद्धे सबूत ना मिले। ता हर किसी ने इस मस्यानों अपने तरीके नल सुलजाओं दी कोशिश कीती। इसे करके वखवख तरमादे बुनियादी सिदानता विच वड़े वड़े मतपेद मिल दे हैं। जड़े कदे कदे बहुत विरुदी रूप अक्तियार कर जन दे हैं। जिते एशियाई ते यौर्पी फिलासफियां विच विच वखरेव हैं। इतो ता के हर माहा खेतर्दियां वखवख विचार परनालियांच मतपेद मिल दे हैं। एशियाई तरमाच मुस्लिम तरम दी हिंदू तरम नल कोई सांज नहीं। सिर्फ हिंदोस्तान वेचे बुद्ध तरम ते जैन तरम बमण वाद तो काफी वखरे हैं। ते बमण वाद वेचे अग्गां आरिया समाय ते सनातन तरम वर्गे गुरूती मतखान। चार वाग महापार्थ वेलेदा संदेवाद्धी दार्षनिक जड़ा पदार्थ वाद्धी सिदांत दा परचारक सी। समेदे हाकमानेवनू उज्योंदेनू सार देता सी। चार वाग पुरातनकाल्दा सुतंतर चिन्तक सी। इने राबधी प्रभुसत्तानू वंगार्यासी। इना सारे मतां विच बुन्यादी स्वाल बारे मतबेधान। अते हर कोई अपने आपनू द्रोस्त मन्दा है। इहो सारी बुराई है। पुराणे विद्वान्नादी विच्छारां ते तजर्भ्यान्व ज्यांता व्रुद सड्डी आण वली जद्धो जैदा दहार बणोन। ते इस पेद परिसमस्यादा हल्लब्बन्दी कूशिश करंदी थां। असी सुस्त निकम्मे कटड तरम दी हाल दुहाई पौण लग जाने है। ते इंज मनुख्य जाविर्ती विच आई खडो तुदे कुसूरु आरा। जेडावि मनुख्य प्रगती दहामी है। उन्हों लाजमी तोर ते पुराणे विश्वास्ती हर गाल्दी अलोचना करनी पैगे। एदे विच आविश्वास परगट करनां पैगा। तेदे हर पैलूनू वंगारनां पैगा। पर चल्णत विश्वास्ती कल्ली कल्ली गाल्दी बादलील पंचान करनी हुएगी। जे कोई दलील नाल किसी सिधान्त जां फलस्वेविच विश्वास करन लगद है तो विश्वास सराण योग है। उदी दलील गल्त जां उककाई बेबुन्याद हो सकती है। पर उनू द्रुस्त रावते लियांदा जा सकता है क्योंके तरकशीलता उदी जिंदगी दा त्रूतारा हुंदी है। पर निरा विश्वास ते अन्ना विश्वास खतरनाक होंदा है। ए दिमागनू कुंद बनोंदा है ते बंदेनू प्रतिगाम्मी मतला पिछांखी चू बना देंदा है। जेडावी बंदा यथार्थवादी होंदा दवा करदा है। उनू समुच्चे पुरातन विश्वास नू चैलेंज करना पएगा। जे ए विश्वास दलील अग्गे ना खड़ सके तैटे टेरी हो जानगे। फेर उस बंदेदा पहला काम। सारे पुरातन विश्वास नू तबा करके नमे फल्सफेली जमीन त्यार करना होएगा। ये नकारात्मक पक है। ये इस तों मगरों सकारात्मक का मशुरू हन्द है। जिस विश्वेच कई पुराने विश्वास दी कुछ समगरी मुड़ो सारी ली वर्ती जा सकती है। जित्थों तक मेरा सबंद है, मैं ये तसलीम करदां कि मैं इस बारे बहुता अध्यल नहीं कर सकया। ये श्याई फल्सफेली नू पड़न दी मिरी वड़ी रीज सी पर मैंनू ये दा वक्त जा मौका नहीं मिल सकया। पर जित्थों तक नकार आत्मक पाखदास बंद है, मैंनू एत्थों तक यकीन है कि मैं पुरातन विश्वास्ती पुक्तगी उत्ते किन्तू कर सकता है। मैंनू पका यकीन है कि कुदरत नू चलाउन वड़ा कोई परमातमा जा सुचेत सत्ता नहीं है। साड़ा कुदरत वेची यकीन है, ते समुच्ची त्रक्की दा निशानना उनुखता कुदरत उत्ते अपनी सेवावास्ती गल्बा पौणा है। एदे पिछे कोई सुचेत चालक शक्ती नहीं है, ये साड़ा फल्सफा है। नकार आत्मक पाखतों सी आस्तकांतों कुछ सुवाल पुछ देया। तो अड़े विश्वास अनुसार जे कोई सर्व शक्ती मान, सरव व्यापपक ते सर्व ग्याता रब है। ता दुनिया जा तरती नू जीने साजिया सी। मैंनू ये दसंदी मिर्बानी करो, क्योंने तरती साजी क्यों। ओ तरती जो दुखां, आफ्ता, अंगेंत, अनंत, दुखां तानल परीपई है। जेते एकवी जी पुरी तरह सुखी नहीं है। मिर्बानी करके ये ना खो, कि ओदा नेम है। जे हो किसे नेम देवास है, ता उसर्व शक्ती मान नहीं है। ता फेर हो इसा डेवरगा गुलाम है। मिर्बानी करके ये वी ना खो, कि ओदा शुगल है। नीरो ने ता इको रोम साड के सुआ किता से। उन्हें गिंती दे बंदे जानों मारे सा। ओदे हथों बहुत काट दुखांत वापरे। ये सब उन्हें अपने मजे ले कीता। ते इतिहास वे चुनू केड़ी था हासल है। इतिहास कारोदा जिकर केड़े नमानल कर दे है। सारे वेले विशेशक ओदे ले वर्ते जान दे है। जालम, बेरैम, शैतान, नीरोदी, नखेदी कर ले, लानता नाल सफयां दे सफय काड़े कीते पए हैं। एक चंगेज खाने मजा ले ले, कुछ हजार लोग का दी जान ले इसी। ते आज जसी होदे ना तक नू नफरत कर ले हैं। ता फिर तुसी अपने सर्वशक्तिमान अनंत नीरोणों किमे वाजब ठहराओगे। जो अजेवी हर दिन हर कड़ी थे हर पल अंगिंत कतल करी जा रहे हैं। तुसी ओदियां ना करतूतां दी हिमायत किमे करोंगे। जेड़ियां पलो पली चंगीज दियां करतूतां नों भी मात पाई जान दियां। मैं पोछदां के दुनियां बनाई ही क्यों सी। दुनियां जड़ी सची मुची दा नरक हैं। अनंत ते तल्ख बेचैनी दाकार है। सरव शक्ति मानने मनुख क्यों साजियां। जड़ के उधे कोड मनुख नू साजन दी ताकत सी। इना सारियां गलांदा तो अडे कुल की जवाग है। तुसी ये आखोगें के अगले जनम च मासूम पीड़ता नू निवाजन लई। ते को कर्मियां नू सजा देन ले उन्हें अंज कीता। अच्छा। तप फेर तुसी योस बंदेनू के में हक्के ठहरा होगे। जो तो अडे सरी नू इस वास्ते जखमी कर दें। के मगरों बड़े प्यार नाल टकोरां करेगा। ग्लैडियेटर प्रातन रोम चो गुलामा जंगी कह दियां जान सजा याफता मुजुर्मानू राजे दे दरवार च आपस विच जान लेवा तलवार बाजी करन दी। बहुत सक्त के सम्दी सिखलाई दिती जान दी सी। राजा कई वार मजे खातर गुलामानू पुखे शेरां अगे छड़ देंदा सी। ग्लैडियेटर लातीनी बुलीदा शबद हैं तेदा अर्थ हैं तलवार बाज। ग्लैडियेटर संस्था दे हिमाईतियां ते परबंद कांदा एक कारा कित्थों दाई सई हुंदा सी। दुझे उपुखे कारूपी शेरां अगे बंद्यानू इसले सुट देंदे सी के जियो शेरां दे हत्थों बच गए तोना दी बहुत खातर तवज्जो होएगी। इसे करके मैं पुझदा सुचेत सर्ब उच सत्ता ने ए दुनिया ते मनुख क्यों साचे है। मजाल है नी। फेरोदे वेच ते नीरोच की फरक है। मुसल्मानों ते इसायों हिंदू दर्शन कोलता होरवी दलील होएकी। मैं तो अड़े कोलों उपरले सुवालां दे जवाब पुझदा। पूर्बले जनम वेच तो अड़ा यकीन नहीं है। तुसी हिंदूआं वांग मासूम पीरतां दे पहले कीते मंदे करमा वाली दलील नहीं वर्थ सकते। मैं तो अटो पुझदा के सर्व शक्ती मान ने ए दुनिया साजन ले छे दिन क्यों मेनत कीती। उन्हें क्यों किया सी साब अच्छा है। उन्हों आजी सदो उन्हों प जाल कोठडियां तो गंदियां बस्तियां ते चौंपडियां ज पोख मरीद हतों मररें लखाई लोकानू देखके पुझजी वादी लोकां कोडों चुप चाप जांकेलों बे वास्तगी नाल अपना लहू पिलारें लुटीन दे मुझदूरानू वेके इंसानी ताकत दी बरबादी जिनू देखके अत्सदारन बुद्धी वाड़ा व्यक्तिवी डरनल कंबन लग जाए ते लोडवांदू उत्पादनानू वंडण दी थां वद्धू पैदावार समुंदरां च सुट्टी जांदी वेके इंसानादियां हड़ियां नल चेनियां निहां उते उ दोरता तुसी हिंदू ए आख देओ कि आज जेड़ा भी दुख चल रहे हैं वो पूरबले जनम दे मंदे कर्मा करके है ठीक है तुसी एभी कहन देओ कि जेड़े आज लोका नू दबा रहे हन वो पूरबले जनमांच तर्मातमा लोग सान इस करके उननादी हाथ ताकत है म अपन देख देआं कि इस दलील किनना को वजन है बहुत उगे नियाज शास्त्रियां दाए विचार है कि कुसूरवार नू जो सजा दिती जन्दी है उदे तिन जान चार मकसद हो सकते हैं ते इस यदार हो ते सजा नू वाजब करार दिता जा सकता है ये मकसद हैं बदला, सुदार ते वरजण ले डर, उन सारे स्याने चिंत तक बदले दे सिदांत दी नखेदी करदे हैं, वरजण वाले सिदां दी बी नुक्ता चीनी हो रही है, सुदार उक सिदांत ही जरूरी है ते इनसानी तरकी दा अटुट आंग है, इस सिदां दा मनत भी है कि कुसूरवा सबतों वद काबल ते अमन पसांद शेरी बन के सुमाज बीट वापस आ जावे पर जित असी ए मन भी लगे के बंदियां ने पूरबले जनम बेच पाप किते होन गे तर अब जड़ी उनानू सजा दिन दे, ओके हो जी ए तुसी आख देओ उनानू गाम, बिली, द्रक्त, जड़ी, बुटी, जा जानवर दी रूप चे जनम लैंडी पेज दे तुसी एना सजामा दी गिंती 84 लख दस देओ मैंनू ए दसो के एदा मनुख होते कोई सुधार का सर पेंदे तुसी ऐसी किन्ने को जने अनू मिले हो, क्यो पाप करन कारण पिछले जनम चे गदे दी जून पैस है कोई नहीं मिले हो, अपने पुराने ते बिरतांत दी लोड नहीं मैं तो अड़ियां मित्हासी कहाणियां दा जिकर तक नहीं छोना चोंदा इस तो बिना तो अनू इस कहल दा पता है कि दुनिया मिच सब तो वड़ा पाप गरीब होना है गरीबी पाप है, सजा है तो सिये हो जियां सजावां तजवीज करन वाले किसे अपराद विग्यानी, किसे कनून दान, जग कनून साज दी किनी कुछ सिफ्ट सलाई करोगे जिस नाल मनुक होर वदेरे गुना करन ली मजबूर होन दे कि तो अड़े रबने इस गल बारे पहला नहीं सोचिया सी जाओ वी ए गला मनुकता दियां अकै दुख तकलीफां दी कीमत होते ज़र्बियां रही सिख़द तो अड़ी जाचे किसे चमार जा पंगी दे, अनपढ परवार विच जम्मे बंदी दी, की होनी होएगी ओ गरीब है, इसलिए उपड़ाई नहीं कर सकता खोदनू चंगे समझन वाले दुझे इनसान उनू नफरत कर दे हां ते तिक कार दे हां क्योंके ओ उचेरी जाथ विच पैदा होए सां ओधी अग्यान ता, ओधी गरीबी ते जड़ा सलूक होदे नल होंदे इना सारी अंगलां करन समाज ताइं उदा दिल सकत हो जाएगा फर्ज करो कि ओके पाप कर दे ताइदा खम्याजा कौन बुगतेगा रब जब आप करन वाला जा समाज दे गुणी गयान नी बन दे उना लोकानू मिलियां सजामा बारे तुसी की आखोगे जिनानू हिर्सी ते हंकारी ब्रह्मना ने जान बुझ के अग्यानता दियां गारांच सुटेया सी उना दा कसूरे हो सी के उना पापियांने तो अड़े ग्यान दियां पोथियां, वेदानियां, कुझ सत्रां, अपने कन्नी सुन लें सान, ते तुसी उन्ह दे कन्ना ची सिकाटाल के पादिलता से, जी उन्ह ने कोई कसूर कीता सी, तैदा जम्यवार कौन सी, ते बिपता किस दे सिर्पेनी सी, मेरे प्यारे दोस्तों, इस सारे सिदांत खास अध कारां दे मालकानियां का डाही है, इना सिदांता सदकाई, वो अपनी लुटी होई ताकत, दौलत ते उत्मतानों वाजब ठहरां दे है, हाँ, शायद अप्टन सिन्कलेर ने किसे थान लिखे आ सी, अप्टन सिकलेर, अप्टन सिन्कलेर 1888, शायद, अमरीकी लेखक ते 1888 लिखे, पैंफलिट, प्रॉफिट्स ओफ रिलिजन, के बंदेनों आत्मा दी अमरता विच, यकीन करन ला दियो, ते फिरो दे कोल, जो कुछ भी ये लुटलो, वो सगों हसके तोड़ी मदद करेगा, तार्मिक उपदेश का, ते हुकमराना ने मिली पुगत करके, जेला फाइया, कोरड़े दे इना सिदानतां दी काड़ गटी से, मैंनुए दसो, के तो अड़ा सरब शक्तिमान रब, हर किसे बंदेनों कसूर, जब पाप करनों वर्जदा क्योंनी, ओदेली ये काम बहुत सौक है, उने जांग बाजानों क्योंना जाननों मारया, जा उना दे ज जंगी पागलपन नो मार के वड़ी जांग नाल मनुखता होते आई, पर लो नो क्योंना बचाया, उन्ग्रेज लोकां दे मनाच कोई अजया, जजबा क्योंनी पार देन्दा क्यों हिंदोस्तान चाड़ के चले जाना, उस सारे सर्माएदारां दे मनावेचे जजबा क्यो तुसी बैस करना चाओगे कि समाजवादी सिदांत लागू हो सकदा जा नहीं, मैं इनू लागू करन दा जिम्मान तो अड़े परवर्दिगार उत्ते शुटदा, जित्तो तक आम लोग पलाई दास बंद है, लोकां नू समाजवादे गुनां दा पता है, उए दा ते तो कर दिया है, के लागू नहीं हो सकदा, चलो तो अड़ा रब आवे, ते सब कुछ बाकाइदा तरीके नल कर देवे, उन तुसी दलील विच उन दलील कड़न दी कोशिश ना करने, मैं तो नू दसना, हिंदोस्तान उत्ते जे बरतानवी हकोमत है, ते रब दी मर्जी कारण नहीं है, सोगो ये इस कारण है के साड़े विच एदा विरोध करन दी हिम्मत नहीं है, ओर रब दी मददनाल सानु गुलाम नहीं रख रहे, सोगो उना ने बंदू कां, तोपां, बंबां, गोलियां, पुलिस फॉय दी मददनाल सानु गुलाम बनाया होया है, ते स वो की कर रहे हैं? कि वो मनुखता दियाना सारियां दुख तकलीफां दा मजा ले रहे हैं? वो नीरो हैं? वो चंगेज का हैं? रब मुर्दाबाद तुसी मैंनू ये पुछोगे कि एस दुनियान दा थे मनुखदारा मुक्के में होया से चाल्लस डार्विन, चाललस डार्विन, अठारानसा नौत, अठारानसा भ्यास सी, अंग्रेज प्रक्रित्वादी उन्णीवी सदी दी सब्तो वड़ी जित ओधी 889 विछ चपी, ओरिजिन अव् स्पैसी सी जेस्वेच प्रकिर्ती देविकास दा सिधांत सी, एस सिधांत ने कुद्रत सबंदी तार्मेक देविचार्वादी संकल्पानों तोड़ देता। चारलस डार्वन एस विशे बारे चानना पौन दी कोशिश कीती है। उदा मुतालिया करो, सोहम स्वामी दी किताब कॉमन सेंस पडो, तो नो इस सवाल दा कुछ हद तक जवाब मिल जाएगा। ते उस्तो मगरों जोवी उन्ती होई, उ मनुख दी कुदरत ना लगातार, टकर ते मनुख वलों कुदरत होते काबू पाउन दी कोशिश वज्जों होई सी। तर ती दे आध बारे इस सब तो संखेप जया विरगा है। तो डागला स्वाल हो सकत है कि पिछले जनम वेच माडे करम ना कीते हों का बच्चा अन्ना जा लंगडा क्यों जामद है। जीवी ज्यानिया ने इस मस्यादा जिकर कीता है कि ए जीवी ज्यानक विश्य है। ओ स्वाल ही है कि जे रब नहीं सी ता फिर लोकोंनू मनन के में लगे। मेरा ज्वाब स्पष्ट ते संखेप होएगा। जिमें लोक पूत अंपरेता नू मनन लाग प्रैसी। ओमें यो रब नू मनन लाग प्रैसी। फरक सिर्फ एन ना है कि रब च विश्वास तकरीबन सर्व व्याप पे खाया। ते एस दा दर्शन काफी विक्सत है। कुछ परिवर्तनकारियां वांग मेरा ए विचार नहीं है कि रब आद लुटक सुट करनवालेयां दी कर्तूच सी ताके ओ सर्वुज सत्ता दी होंदता परचार करके अपनियां गदियां काइम। जुरूरी नुकते नल कोई मत पेद नहीं है कि सारे तारमिक मत तरं सिदान्थ ते होरे हुजियां संस्थावां आखरकार जाबर दमनकारी संस्थावां व्यक्तियां दियां जमात्तादियां हमैं तीकी हो सकतियां हन। हर तर में कैंदा है कि बाश्यावरुद बगावत करना हमेशें पाप हुन्द है रब देई आध बारे मेरा अपणा विचारे है कि जद मनुखनू अपणियां सिमावां कमजोरियां ती कम्याँदाय सास हो गया तो नेर अबदी कालपनीक होंद बणाले ताकें त्यानी हालत दा द्रिडता नाल सामना करनले मनुखनू होसला मिले ताके सारे खत्रेयांदा जवां मर्दी नाल मुकाबला कर सके ते खुशाली ते अमीरी दी हालत विच अपणियां इच्छावां ते काबू पासके मनुखने राबनू एदे निज पूरक नेमा ते पालन हार गुणा दे रूप विच्चित्वे आसी ते चित्रे आसी ओधी करोपी ते निज रूपक नेमानू विचारन वेले ओ ताडना दा काम देंदा सी ताके मनुख समाज वास्ते खत्राना बान जाए उधे पालन हार गुणा विचो मा, पिता, पैन, पाई, दोस्त ते मददगार सी ताके उस हालत विच जद बंदे नू ओखे वेले हार कोई छड जाए तो उस कड़ी वी बंदे नू ये तरवास रहे कि उधी मदद करन ले उनू टारस देन ले सदा सलामत रैन वड़ा सच् आदकाल च रब सचे अर्थां च समाज ले लाहे बंद सी ओखी कड़ी वेले रबदा विचार बंदे ले मददगार हुन दे समाज ने जमें बुद्ध पूजा ते तरम दे तंग नजर संकल्प विरुद लड़ाई लड़ी सी उसे तरह समाज नू रब दे विश्वास विरुद लड़नाम पहना है इसे तरह बंदा जाद अपने पैरी होन दी कोशिश करन लगा ते यथार्थ वादी होन लगा तो अनू रब दा विश्वास लंबे सुटनां पहेगा ते हर मुश्किल, हर आफत, ते हर तरह दी हालत दा डट के मुकाबला करना पहेगा इस विले मेरी हालत बिलकुल ही है मेरे दोस्तो, मेरे ये कोई हंकार नहीं है मैं अपनी सोचनविदी नाल ही नास तक बढ़े हाँ मेरा ख्याल नहीं के रबच विश्वास करन नाल ते हर रोज अर्दास करन नाल जिड़ा के मैं मनुखदा सब तो वद खुद गर्जी करन वाला ते कटिया काम समय दा मेरा कुछ सौर सकत है जाए दे नाल मेरी हालत होर भी पैड़ी हो जाएगी मैं अउना नास तकाम बारे पड़े है जिना ने बहुत डट के सारिया मुश्कलान दा मुकाबला कीता सी इसलिए मैं अखीर तक फांसी दे तकते तेवी मर्द वांग सिर्थ तान के साबत कदम रहन दे कुशिश कर रहा है देखी मैं इस तो किना को पूरा उतर दा हां मेरे किसे दोस्त ने मैं नुवर दास करन दी क्या सी जद मैं अनू दस्या के मैं ता नास्त खां तो कहन लगया देखी अपने अखीरी दिनांच रबनू मनन लग जाएंगा मैं अगों क्या नहीं प्यारे जनाब जी एस तरहां हर्गिस नहीं होन लगा इंज करना मेरे लिए बड़ा कटिया ते पस्ती वड़ी काल हुएगी खुद गर्जी वास्ति में अरदास नहीं करनी पाठकों ते दोस्तों कि ये हौमे है जे है ता मैं इसले द्रिढ़ा तन वाद